हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पिटूनिया का प्लांट क्यों ख़राब हो जाते हैं। फ्रेंड्स, हम लोग काफ़ी समय देखते हैं कि हम लोग नर्सरी से ला के पिटूनिया का प्लांट लगाते हैं, चाहे हम सीड से ग्रो करते हैं, लेकिन कुछ दिन के बाद हम लोग देखते हैं कि पिटूनिया का प्लांट का जो पत्तियाँ जो है गलने लगते हैं, चाहे जो है नीचे से सड़ने लगते हैं, चाहे मुरझा जाते हैं, पत्तियाँ जो है मरोड़ जाते हैं। इसी तरह से काफ़ी सारे जो है प्रॉब्लम होते हैं और जि, जिसके लिए क्या होते हैं, हम लोग का पिटूनिया का प्लांट जो होते हैं जो है ख़राब हो जाते हैं। तो इसको इसका क्या कारण है? इसका जो है मेन तीन कारण होते हैं, वही आज मैं आज वीडियो पे शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, पिटूनिया का प्लांट को अगर अच्छी तरह से अगर देखभाल किया जाए तो ये आपको आपका जो है पूरा गार्डन को जो है खिला के रखने वाले हैं। तो अच्छी तरह से पिटूनिया की देखभाल करने के लिए अच्छी तरह से पॉटिंग सॉइल मिक्स होना चाहिए, अच्छे फर्टिलाइज़र होना चाहिए और अच्छी तरह से धूप लगना भी ज़रूरी है और अच्छी तरह केयर करना भी ज़रूरी है। तो पहले तो मैं इसका बात बता देती हूँ कि पिटूनिया के प्लांट का सॉइल मिक्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, पिटूनिया का सॉइल मिक्स में फर्टिलाइज़र का मात्रा बिल्कुल कम होना चाहिए। जैसे कि सोचिए कि आप अगर सेवेंटी परसेंट अगर सॉइल देते हैं, उसके बाद उस पर आप ट्वेंटी परसेंट आप कोई भी फर्टिलाइज़र यूज़ कीजिए, चाहे वर्मी कंपोस्ट हो, चाहे काउडंग कंपोस्ट हो, और चाहे पत्तियाँ वाला खाद हो, कोई भी खाद हो, वो आप ट्वेंटी परसेंट यूज़ कीजिए और टेन परसेंट सैंड यूज़ कीजिए और आप चाहे तो कोकोपीट भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से सॉइल मिक्स जो होते हैं petunia plant के लिए बेस्ट होते हैं। तो और अगर इसके बदले में अगर आप फर्टिलाइज़र का मात्रा अगर सॉइल मिक्स में आपका ज़्यादा पड़ जाते हैं तो फिर आपका जो है पिटूनिया का प्लांट जो होते हैं ख़राब होने का संभावना होते हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। इसके क्या क्या कारण है कि कंपोस्ट जो होते हैं, ज़्यादा कंपोस्ट जो है पिटूनिया का प्लांट जो है आप बोल सकते हैं कि बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पिटूनिया का प्लांट जो होते हैं बहुत ही सेंसिटिव प्लांट होते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है, जो पिटूनिया के प्लांट को अगर पिटूनिया का प्लांट को अगर आप दोबारा रिपोर्टिंग करने जाए, फिर भी जो है ये जो है ख़राब होने का थोड़ा गलती पर भी पर ही जो ये ख़राब ये प्लांट ख़राब हो जाते हैं।
तो कुल मिला के बात यह है कि पिटूनिया एक जो है बहुत ही सेंसिटिव प्लांट होती है, तो इसका देख रेख वैसा ही होना चाहिए। तो मैं तो सॉइल मिक्स में कैसा फर्टिलाइज़र देना चाहिए वो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अब बात है लिक्विड फर्टिलाइज़र के बाद कि लिक्विड फर्टिलाइज़र आप जब भी दें तो लिक्विड फर्टिलाइज़र में जो होते हैं सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र वो तो बेस्ट होते हैं कोई भी विंटरिंग फ्लावरिंग प्लांट के लिए। अच्छा, सरसों का खली का भी जो लिक्विड फर्टिलाइज़र जब बनाएंगे तो वो इतना लाइट होना चाहिए, मतलब बिल्कुल भी जो उस पर जो सरसों खली का जो है अंश बहुत ही कम कम रहे। इस तरह से लाइट करके बना के आपको फर्टिलाइज़र के यूज़ करना चाहिए। अगर आप बहुत जो है गाढ़ा करके अगर सरसों खली का फर्टिलाइज़र आप अपना पिटूनिया के प्लांट में अगर अप्लाई करते हैं तो क्या होंगे, उससे जो है कीड़े बनेंगे सॉइल की मिट्टी में। प्लांट के सॉइल की मिट्टी में छोटे छोटे कीड़े बन जाते हैं। और कभी कभी होते कि जो सरसों खली का जो गाढ़ा वाला अगर फर्टिलाइज़र आप ऐड करते हैं अपना प्लांट में सॉइल मिक्स में देते हैं, वो क्या करते हैं गाढ़ा होने के कारण जल जल्दी जो है सूखते नहीं है और आपका नी, नीचे वाले पिटूनिया का प्लांट के नीचे वाले पत्तियों को जो है गला देते हैं और नीचे वाले पत्तियों के गलाने के साथ साथ वो जो है जड़ों को भी गला देते हैं। ज़्यादा अगर फर्टिलाइज़र लिक्विड फर्टिलाइज़र हो जाते हैं तो तो आप लिक्विड फर्टिलाइज़र जब भी दें तो बहुत ही लाइट करके आप सरसों खली का लाइट करके आप ज़रूर दें, गाढ़ा करके बिल्कुल भी ना दें। आगे बात करते हैं तीसरा कारण जो है वो होते हैं पानी। पानी बिल्कुल भी जो है इसको इस पानी प्लांट को बिल्कुल भी चेक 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 कर करके आप जो है इसको पानी दीजिए। ज़्यादा बिल्कुल नहीं होना चाहिए पानी का मात्रा आपका प्लांट petunia plant पे, नहीं तो वही प्रॉब्लम जो आपको बताए दो नंबर पे कि नीचे से जो है पत्तियां गलने लगते हैं, जड़ें गलने लगते हैं, जिसके लिए आपका पूरा प्लांट जो है ख़राब हो सकते हैं। तो पानी में जो है आप बहुत अच्छे से प्लांट मिट्टी को चेक करके ही पानी दें। पॉट की मिट्टी ऊपर से सूख जाने पर ही आप प्लांट को पानी दें। इसके बाद आती है चौथी कारण क्या होते हैं कि आपका पीटूनिया का प्लांट में जब भी फ्लावर बन चुके होते हैं, मान लीजिए आपका प्लांट में जो पीटूनिया का प्लांट में फ्लावर हो चुके हैं, उसके बाद जो है फ्लावर जो जो सूखने लगते हैं, जैसे फ्लावर खिल गए अब फ्लावर सूखने लगते हैं, तब आप फ्लावर को ज़रूर से ज़रूर कट कर दीजिए, नहीं तो उससे जो क्या होता है उसे जो है तुरंत जो है प्लांट जो है सीड्स जो बनाने लगते हैं, जिसके लिए जो एक बार जब सीड्स बन जाते हैं तो क्या होता है प्लांट का जो है एनर्जी ख़त्म हो जाती है और जो प्लांट में जो है और फ्लावरिंग को मन नहीं करता है फ्लावरिंग देने का, तो जो है धीरे धीरे बिल्कुल जो मुरझा जाते हैं। तो आप कोशिश कीजिए कि जितना भी सूखे हुए फ्लावर हो, सूखे हुए सभी फ्लावर को हटा देने के लिए। तो इस तरह से सभी बात को गौर रखते हुए आप अपना पिटूनिया का प्लांट को केयर करिए और अपना गार्डन का शोभा बढ़ाएं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।